बीते सप्ताह विदेशी बाजारों में सोयाबीन डीगम और सोयाबीन डीआईएल केक डीओसी के दाम में आई गिरावट तथा sarson की नई फसल की मंडियों में आवक शुरू होने के बीच देशी तेल तिलहनों के थोक दाम लड़खड़ाते नजर आए। वहीं किसानों द्वारा मूंगफली पेराई मिलों को कम भाव पर मूंगफली नहीं बेचे जाने के कारण मूंगफली तेल तिलहन में सुधार है। दरअसल sarson की नई फसल राजस्थान और मध्य प्रदेश की मंडियों में आना शुरू हो चुकी है। इस वजह से देशी खाद्य तेल तिलहनों पर दबाव और बढ़ गया है, जिस पर पहले से सस्ते आयातित तेलों का दबाव बना हुआ था। सारे देशी तेल तिलहन की हालत यह है कि तेल पेराई मिलों को किसान न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP से नीचे दाम पर sarson, मूंगफली बेच रहे हैं। इसके बावजूद पेराई मिलों को पेराई के बाद खाद्य तेल के लिए ग्राहक नहीं मिल रहे, क्योंकि थोक में आयातित तेल उन्हें कहीं सस्ते में उपलब्ध हैं। मिली जानकारी के मुताबिक पहले के हफ्तों में बंदरगाहों पर सोयाबीन डीगम तेल का दाम जो पहले 920 से 925 डॉलर प्रति टन था, वह घटकर इस हफ्ते के अंत में 890 से आठ सौ तिरानवे डॉलर प्रति टन रह गया है। कच्चे पाम तेल सीपीओ का भाव पहले के 940 से 945 डॉलर प्रति टन से घटकर इस हफ्ते में 905 डॉलर प्रति टन रह गया। इस गिरावट के बावजूद पाम पामोलिन के आयात में नुकसान है, क्योंकि बैंकों का ऋण साख पत्र, लेटर ऑफ क्रेडिट या एलसी, घुमाने के लिए इसे कम दाम पर बेचने की मजबूरी है। इन सब घटनाक्रमों के बीच तिलहन किसान, तेल मिलें, तेल उद्योग, आयातक और उपभोक्ताओं सभी को नुकसान उठाना पड़ रहा है। जानकारों का कहना है कि दिसंबर के मुकाबले जनवरी में आयातित खाद्य तेलों के दाम लगभग आठ प्रतिशत मजबूत हुए हैं। साथ ही सोयाबीन डीगम तेल का दाम दिसंबर के 980 डॉलर से घटकर जनवरी में 910 से 920 डॉलर प्रति टन रह गया। सोयाबीन तिलहन का दाम दिसंबर के 5200 रुपये क्विंटल से घटकर 4600 रुपये क्विंटल रह गया है। sarson तिलहन का दाम दिसंबर के 5600 से 5650 रुपये क्विंटल से घटकर 5300 रुपये क्विंटल रह गया है। बाजार जानकारों का कहना है कि बजट भाषण में सरकार का तेल तिलहन मामले में देश को आत्मनिर्भरता की राह पर ले जाने का मंतव्य सराहनीय है, लेकिन इसके लिए सरकार को सबसे पहले देशी तेल तिलहनों का बाजार विकसित करने की ओर पुरजोर ध्यान देना होगा। आखिर इन तेलों का बाजार न हुआ तो वे खपेंगे कहाँ? Bureau report, Market Times TV.